एक और बड़ी अपडेट ये है कि इसराइल ने अब इस बात को मान लिया है कि उसे युद में दूसरा मोचा खोलना पड़ सकता है लेबनान की तरफ से अचानक हमले इतने ज्यादा तेज हो गए है कि अब हिजबुला को रोकना उसके लिए बहुत जरूरी हो गया है गाज़ा में हमास इसराइल के 44 सेनिकों को खख्म कर चुका है वहीं अब हिजबुल्ला भी चुन चुन कर इसराइल के सेनिकों को तागेट कर रहा है ये घाजा नहीं है ये हमास भी नहीं है ये है उत्तरी इस्रेल लेबनन से लगे हुए इस इलाके में जैसे जहनुम की आग जल रही है इस्रेल अब लेबनन को घाजा बनाने की तयारी में जुट गया है क्योंकि हिस्पॉल्ला ने इस हमले को अन्जाम दिया है इस्रेल और लेबनन बॉर्डर पर हुआ ये हमला एंटी टैंक मिसाइल से किया गया है दावा किया जा रहा है कि इस हमले में इस्राइल के कई सैनिक बूरी तरह घायल हुए है अगर ये हमला बड़ा लगा तो इस अटैक को देखिए हेजबॉला के लड़ा के रमीम बैरक के पास एंटी कैंक मिसाइल पायर करते हैं और फिर होता है ये धमा का इस स्वर्थ लेबनन और इस्राइल के बॉर्डर पर ऐसा युद्ध चल रहा है कि घाजा में हो रहे हमले छोटे लगिंगे हेजबॉला ने अपनी सबसे खतरनाग स्नाइपर पोर्स उतार दी है हेजबॉला ने अपने एंटी टैंक दस्तों को इस्राइल की पूस्ट पर लगातार हमलों का ओडर जारी किया है इन धमाकों ने एक बड़ी गारंटी देती है इन हमलों ने साफ कर दिया है कि अब इस्रैल लेबनन को माफ नहीं करेगा इस्रैल की रक्षा मंत्री की बड़ी धमकी देखिए इस्रैल की वॉनिंग बहुत साफ है उसने जो हाल फिलिस्तीन के घाजा का किया है यही हाल वो लेबनन की राजधानी बेरूद का कर सकता है यानि इस्रैल ने अब जो पहले घाजा का हाल किया है वही वो बेरूद को दूसरा घाजा बना कर करेगा सवाल है कि इस युद में कितने घाजा बनेंगे हिस्बुल्ला का एक और हमला देखिए हिस्बुल्ला ने इस वक्त इस्रेल की नाक में दम कर दिया है इस्रेल को दूसरा मूर्चा कोलने के लिए मजबूर कर दिया है हिस्बुल्ला इस वक्त इस्रेल के लिए सबसे बड़ी टेंशन बन चुका है क्योंकि हिस्बॉल्ला ने साफ कर दिया है कि वो हमास के लिए अब कुछ भी करेगा और वो इस्राइल पर हमले जारी रखेगा हिदना फिल आयाम इल्कलीला अलमादिया मौज जदीदा मिन अत्तहदीदात मिन नतिन्याहू, मिन गलंट, मिन गनेट्स, मिन आखरीन बातिजाह लुबनान क्याश्य हिए इस्राइल पर यारून इलाका है यहां उटता धुआ इस्राइल की बंबारी का नतीज़ा है हिजबुल्ला के अटेक के बाद इसराइल लगातार दक्षुनी लबनन पर बंबारी कर रहा है इसलिए डर है कि अब इसराइल बेरूत को दूसरा घाजा बना सकता है हिजबुल्ला के महासचीव हसन नसरल्ला ने अपने भाशण में ऐसी बाते कहीं है इससे साफ है कि इसराइल और फलिस्तीन के बीच चल रही जंग लंबी चलेगी खत्रा है कि इसमें दस गुना ज्यादा मौते होंगी टारगेट पर अब ऐसे ऐसे ठिकाने होंगे जिसके बारे में सुनकर कोई भी चौक जाएगा ये बात पहले से साफ है कि हिजबुला के पीछे इरान है इरान से जैसे ये आरडर मिलता है हिजबुला इसराइल को टारगेट करता है ये इरान का ऐसा प्लैन है जिसमें हिजबुला के हमलों के बाद इसराइल बुरी तरह उलच कर रह गया है एरान ने अब ये साफ कर दिया है कि जो भी इसलामिक देश अब इसराइल के खिलाफ नहीं वो घाजा की तबाही में बराबर का साज़तार है मिलत हाई मुसल्मान इन दामाई ये नंगी खुद मीदानन कि दर जमानी के खुद बरादरान शन दर गजज़ बर जमीन मीरीज़त दुलत हा बराए मनाफ़ इक्तिसादी सुख्ट माशीन जंगी इसराइल रा तामीन कुनन लेपनन बॉर्डर पर चल रही लड़ाई सेलत अगर घाजा पट्टी को देखा जाए तो इस वक्त वो इसराइल की बंबारी में खंडर बनता जा रहा है 11,000 से स्यादा लोग मारे जा चुके हैं इनमें 5,000 तो सिर्फ बच्चे हैं ऐसे में इसराइल की धंकी क्या हेजबॉल्ला को डरा पाएगी क्योंकि नेतनियाहू ने साफ कर दिया है कि युद्द करना हेजबॉल्ला की जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती साबित होगी देखा जाए तो हेजबॉल्ला वो संगठन है जैसे एरान से पूरी मदद मिलती है और एरान हेजबॉल्ला को इस्रेल के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तेमाल भी करता आया है लेकिन इस्रेल ने अगर हेजबॉल्ला का हाल हमास्क जैसा करने का फैसला किया तो लेपनन में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है 2006 में हेजबॉल्ला और एरान के बीच 34 दिन तक युद्ध चला था तब इस्रेल के 121 सैनिकों को मिलाकर 160 लोग मारे गए थे जबकि हेजबॉल्ला के 2500 लड़ाकों समेट लेपनन के 1200 लोगों की मौत होई थी हम अपनी वीडियो लाइबरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तज़्मीरे निकाल कर लाएं ताकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके कि इस्रेल भेर से लेपनन का वही हाल कर सकता है जो इस बार वो घाजा का कर रहा है इसलिए हेजबुल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा क्योंकि इस्रेल अब बेरूत को दूसरा घासा बना देगा ये वो साफ साफ कह रहा है 2006 का इस्रेल लेपनन युद संयुक्त राश्र के दखल के बाद सीज फायर के साथ खत्म हुआ इस्रेल के टैंक लेपनन के अंदर खुस गय थे तब भी इस्रेल का मरकावा टैंक सबसे खतरनाकी युद मशीन बनकर लेपननन पर तूट पड़ा था हानकी सीज फायर के बाद इस्रेल को बड़ा घाटा हुआ उसकी फाज को लेपनन से पीछे हटना पड़ा यही वज़े है कि हिजबुला 2006 में हुए युद को अपनी जीत बताता रहा है क्योंकि इस्रेल एक सीना नहीं बलकि मिलीशिया को भी हराने में नाकाम रहा था हाना कि हिजबुला को भी बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था ऐसे में अगर ये जंग बढ़ी और लेबनान और इस्राइल के बीच युद आरपार का हुआ तो इस बार हिजबुला को बड़ा जटका लग सकता है ऐसे में समझ लीजे कि अगर हिजबुला को जटका लगा तो इसका असार तेहरान तक पहुचेगा वैसे नितन्याहू भी यही चाते हैं लेकिन उनकी ये ख्वाइश अब पश्चिम एश्या को बारूद के धेर पर बैठा चुकी है और इसमें सबसे ख़दरनात बंबारी हिजबुला के दरफ से की जा रही है गाजा से अलग इसरेल लेपनन बॉड़क पर जो युद्ध अब तक धीमा चल रहा था उसमें अचानक बारूद की मात्रा बढ़ने से दुनिया में घबराहट फैलती जा रही है उसमें हिजबुला के 73 से जादा लड़ाके इसरेल के अटैक में मारे जा चुके है जबकि इसरेल के 9 सैनिक हिजबुला के हमले में जान गमा चुके है हिजबुला ने इसरेल के ठेकानों पर अपनी जुआला मुखी वाली मिसाइल फायर करनी शुरू कर दी है इस मिसाइल के बारे में नसर अल्ला ने बहुत डीटेल में बताया है ताकि इसरेयल को पता चल जाए कि उसके उत्तरी बॉर्डर पर हिजबुल्ला इस बार किस तरह के हत्यार लेकर तैयार बैठा हुआ है तृ configur अल्ला के ब समी समी हा ल्बुर की जती तसटएव विर्भ अल्मए जाती सल्मए जा बुं काई में पता ट्बुर्वद ट्रहस मेंद बारे मुंद अल्माता बार को ं writers' का जंऊ्genा की मजुटा तुन तका ड्भल्ला की महा सा Song हसन नस्राला की तरफ से जो धमकी आई है वो इस युद्ध को किस लेवल पर ले जाएगी इसे लेकर इज्राइल की प्रधान मंत्री बेनमीन नेतनियाहु ने भी तेवर कड़े कर लिये अनक्नु ननाचेख अनक्नु लो नाचोर अद लनिचखोन अनक्नु अधमकी तरफ से जो बाइडन अनक्नु मेड मारीखीं प्त्मिखतो तत्मिखा शेल अमेरिकानी तत्मिखा शेल आम अमेरिकानी वैसे हिस्बॉल्ला को लेकर इज्राइल की मदद करने पहुँचे अमेरिका को बिना लड़े एक बड़ा जटका लगा है भूमध्य सागर में अमेरिका के समुत्री बीड़े का हिस्सा रहे पांच कमांडो एक ट्रेनिंग मिशन के दौरान मारे गए हैं अमेरिका के कैरियर युएसे स्पोर्ट से ओपरीट करने के दौरान उसकी स्पेशल ओपरेशन थीम यानि सील कमांडो दस्ते के पांच सैने के खेलिकॉप्टर हद से में मारे गए इस स्वक्त एजरेल और अमेरिका के लिए चार एच बहुत बड़ा खत्रा बने हुए है इन चारों एच के बारे में बहुत गोर से समझेगा क्योंकि इन चारों एच को इरान का पूरा समर्थक है एच से हमास एच से हेजबुला यानि लबनन का मिलीशिया एच से एराग का मिलीशिया हज्ड अल शाबि एच से हूथी यानि यमन का विद्रोही को इसरेल के शेहर टार्गेट पर है और घाजा में बंबारी के खिलाब फेजबुला और हूथी दोनों ने अपना हथियार गोदाम खोल दिया है लेकिन ऐसे हमलों और घाजा पर बंबारी जारी रखने के बीच नेतन्याहू ने अपना वार ट्रेंगल तयार कर लिया है नेतन्याहू के वार्ट रेंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन्याहू के वार्ट रेंगल में दूसरा बड़ा कोना लेबनन में हेजबुल्ला का अंत है जबकि नेतन्याहू के वार्ट रेंगल में तीसरा सबसे ख़तरनाक होना है सीरिया जहां से एराक का मिलीशिया हज्द, अल, शाबी इस्रैल के बॉर्डर तक पहुँच सकता है यही वजह है कि सीरिया पर इस्रैल के एरफोर्स ने हमले तेज कर दी हैं यह तीनों जगर इस्र इस्रैल इन्हें अपने खिलाप सबसे बड़ा खत्रा मानता है इस्रैल के जवावी हमलों को देखकर कोई भी नहीं कहेगा कि इस्रैल अब पीछे हटेगा उसके रास्ते में जो आएगा इस्रैल अब उसे मिटाना चाहता है फिर चाहे वो हमास हो, हिजबुल्ला हो, यमन ह या फिर इस्रैल का इरादा पक्का है जो उससे टकराएगा जूर जूर हो जाएगा